बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको मैं वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। आज एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आपके साथ हाज़िर हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि Pakistan में आप अपना passport कैसे बनवा सकते हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं इस और इसकी जो फ़ीस है वो कितनी होती है। लेटेस्ट फ़ीस जो है आ, साल 2022 की वो मैं आपके साथ Share करूँगा। डॉक्यूमेंट की बात की जाए तो आ, आपका ओरिजिनल CNIC और आपका डोमिसाइल, कोई भी आपका एजुकेशनल सर्टिफिकेट हो, उसके अलावा आपका आ, आपके वालिद का और आपकी वालिदा का CNIC, इनकी कॉपीज़ और साथ में फ़ीस। फ़ीस मेन चीज़ फ़ीस है तो इसकी हम बात करते हैं। दो तरह के passport होते हैं, एक होता है Normal और एक होता है Urgent. मतलब जब आप passport लेते हैं तो दो ऑप्शन होते हैं। अगर आपको Normal चाहिए तकरीबन टेन डेज़ इसका टाइम होता है, दस दिन के अंदर अंदर आपको मिल जाता है। और अगर Urgent चाहिए तो वो तकरीबन तीन से चार दिन में आपको मिल जाता है। सबसे पहले Normal की बात करें, Normal अगर आपको चाहिए पाँच साल के लिए थर्टी सिक्स पेजेस का passport, उसकी जो फ़ीस है Normal फ़ीस है तीन हज़ार रुपये। अगर आपको सेवेंटी टू पेजेस का चाहिए पाँच साल के लिए, उसकी फ़ीस है पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये। और अगर आपको हंड्रेड पेजेस का चाहिए पाँच साल के लिए तो उसकी फ़ीस है छः हज़ार रुपये। इस तरह अगर आपको दस साल के लिए थर्टी सिक्स पेजेस का चाहिए उसकी फ़ीस होगी पैंतालीस सौ रुपये। दस साल के लिए अगर आपको चाहिए सेवेंटी टू पेजेस का, उसकी फ़ीस है आठ हज़ार दो सौ पचास। और इसी तरह अगर आपको दस साल के लिए हंड्रेड पेजेस का चाहिए उसकी फ़ीस है नौ हज़ार रुपये। अब बात करते हैं Urgent. Urgent आपको तकरीबन तीन से चार दिन के अंदर अंदर passport मिल जाता है। पाँच साल के लिए अगर आपको थर्टी सिक्स पेजेस का passport चाहिए उसकी फ़ीस है पाँच हज़ार रुपये। और अगर आपको सेवेंटी टू पेजेस का चाहिए पाँच साल के लिए उसकी फ़ीस है नौ हज़ार रुपये। और हंड्रेड पेजेस का जो है पाँच साल के लिए उसकी फ़ीस है बारह हज़ार रुपये। इसी तरह अगर आपको थर्टी सिक्स पेजेस में जो passport चाहिए दस साल के लिए तो उसकी फ़ीस है सात हज़ार पाँच सौ रुपये। सेवेंटी टू पेजेस का अगर आपको चाहिए तो तेरह हज़ार पाँच सौ। और अगर आपको हंड्रेड पेजेस का चाहिए दस साल के लिए उसकी फ़ीस है अट्ठारह हज़ार रुपये। इसके अलावा अगर आपको इससे भी जल्दी आपको passport चाहिए तो वो भी आपको मिल सकता है। तकरीबन फोर्टी एट आवर्स का टाइम होता है, यानी दो दिन, तो आपको पहले ही मिल जाता है। फोर्टी एट आवर्स से पहले ही आपको मिल जाता है, लेकिन इसका टाइम जो होता है वो फोर्टी एट आवर्स होता है। तो ये आपको इससे भी Urgent से भी आपको पहले मिल जाता है। इसमें अगर आपको पाँच साल के लिए कोई passport चाहिए तो उसकी फ़ीस आपकी होगी दस हज़ार रुपये। और अगर आपको चाहिए दस साल के लिए कोई passport चाहिए तो उसकी फ़ीस होगी बारह हज़ार पाँच सौ रुपये। अब इसका प्रोसेस क्या है, आपने वहाँ पे जाना है passport ऑफिस, वहाँ कोई भी आपका passport ऑफिस हो तो वहाँ बाहर से आपको इजीली उसका चालान मिल जाता है passport का। वो चालान आपने ले लेना है, ख़ुद भी आप उसको फ़िल कर सकते हैं या किसी से आप फ़िल भी करवा सकते हैं। उसमें आपने जस्ट अपना नाम, अपनी डिटेल वगैरह लिखनी होती है और नेशनल बैंक में आपने वो चालान जमा करवा देना होता है। तो बस वो फॉर्म वगैरह फ़िल करके वो चालान आपने जमा करा देना है, तो ये आपकी फ़ीस जमा हो जाती है और फिर वो आपको बता देंगे कि आप इतने टाइम में अपना passport, वहाँ पे आपने मेंशन कर देना है उस हिसाब से कौन सा passport आपको चाहिए, नॉर्मल चाहिए, Urgent चाहिए, कितने साल के लिए हो, कितने पेजेस का हो, ये आप लिखेंगे तो आपकी फ़ीस आ जाएगी। वो फ़ीस आप जमा कराएंगे तो आपका passport आपको इतने टाइम के अंदर मिल जाएगा। अगर आपका passport गुम हो जाता है, गुम होने की सूरत में है, आपको डबल फ़ीस आपको देनी पड़ेगी दोबारा passport लेने के लिए। ये थी वीडियो। अगर मज़ीद कोई इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं, इंशाअल्लाह मैं वहाँ पे भी आपको जवाब दूंगा।
और मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी कीजिएगा।